Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए टॉपिक है, जानेंगे आने वाला मंथ फेब्रुअरी मंथ आपकी लाइफ में कैसा रहेगा, इसमें क्या गुड न्यूज़, ब्लेसिंग, अबंडेंस आप रिसीव करेंगे, क्या चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं, इसमें आपकी personal and professional life कैसी रहेगी, सारी बातों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है, क्या कैसा रहेगा फैब आप लोगों के लिए। तो गाइस, शुरू करने से पहले बता दूं कि ये general reading है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. चलिए स्टार्ट करते हैं। Three of cups, Cancer, Scorpion, Pisces. Okay, दो कार्ड एक साथ हैं। Ten of swords and six of pentacles, five of wands, दो कार्ड्स आ गए हैं, two of swords and emperor, king of pentacles, wow, empress. ये कार्ड रिवर्स में है, page of pentacles, ace of cups and five of cups. एक दो कार्ड्स और ले लेते हैं, डिटेल में जानना है। Queen of pentacles, oh, and knight of wands. हमारे पास ना कपल है यहाँ पर, एम्परर और empress and king of pentacles and queen of pentacles. मुझे ऐसा लग रहा है अगर आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा है अभी, चल बहुत अच्छे से रहा है, आपके पर्सन अपने पेरेंट्स से मिलवा सकते हैं आपको फेब्रुअरी मंथ में, ठीक है, आने वाले मंथ में। ये मैसेज मुझे यहाँ सबसे पहले मिला है। देखो, फेब मंथ में आपके पास सेलिब्रेशन आ रहा है, हो सकता है कोई घर में कोई सेलिब्रेशन इवेंट आ रहा है, ठीक है, हो सकता है किसी की सगाई है, एंगेजमेंट है, पार्टी है, बर्थडे पार्टी है, एनिवर्सरी है, कुछ इस तरह का सेलिब्रेशन होते हुए मैं देख रही हूँ और आप उसमें पार्टिसिपेट, मतलब आप जाएंगे, ठीक है, उस फंक्शन में। और ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन डिनर ऑर्गेनाइज करें कहीं पर और अपने पेरेंट्स से आपको मिलवा दें, ठीक है। ये भी एक, एक इवेंट मुझे आपके पास आता हुआ दिख रहा है, ठीक है, एक छोटी सी मीटिंग आपके पर्सन के पेरेंट्स के साथ, ठीक है।
एक तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखी है फैब मंथ में होते हुए। दूसरा, मुझे आप अकेले नहीं दिख रहे हो आने वाले मंथ में, क्योंकि ये कार्ड रिवर्स में है। नाइन नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स में है, जो कि बता रहा है कि आप अकेले नहीं होगे। हाँ, ऐसा हो सकता है आपके पर्सन के साथ थोड़ी बहुत नोक-झोंक, आर्ग्यूमेंट्स वगैरह हो सकते हैं, बट वो बहुत मेजर लेवल पर दिख नहीं रहे हैं। तो मैं जो चीज़ें यहाँ देख पा रही हूँ, आपकी कन्फ्यूज़न दूर हो रही है आपकी लव लाइफ को लेकर, आपकी लव लाइफ में सुधार होते हुए दिख रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि कभी लड़ाई नहीं होगी आप दोनों के बीच में, लड़ाइयाँ छोटी-छोटी हो रही हैं, दिख रही हैं वो फैब मंथ में होते हुए भी थोड़े परेशान भी आप हो सकते हो, लेकिन बहुत मेजर लेवल पर नहीं दिख रही हैं ये चीज़ें मुझे। और आपकी लाइफ में काफ़ी स्पीड में चेंज आ रहा है आपकी लव लाइफ में स्पेशली, तो ये चेंजेस मैं आपकी लव लाइफ में होते हुए देख रही हूँ आने वाले मंथ में। दूसरा गाइज, आ, देखो प्रोग्रेस पर हो, क्योंकि क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ये मुझे क्लियर बता रहा है कि आप अपने आ, career में बहुत अच्छा कर रहे हो, ठीक है। सक्सेस आने के चांसेस हैं और अपना सक्सेस आप सेलिब्रेट कर सकते हो, जो भी अचीवमेंट्स आप हासिल करने वाले हो। कुछ चीज़ें आप अचीव कर सकते हो, क्योंकि हमारे पास एस ऑफ कप्स का कार्ड है, क्योंकि ये कार्ड बता रहा है कि कुछ न्यू बिगिनिंग आपकी लाइफ में होगी। और कुछ के केस में ये भी हो सकता है कि ये जो पर्सन, अगर आपकी लाइफ में कोई नहीं है तो लव, आपकी लव लाइफ स्टार्ट हो सकती है फैब मंथ से। कोई हो सकता है कि आपको कॉल करे, मैसेज करे, कोई मिले आपको, ठीक है। हो सकता है आम, आपके फ्रेंड सर्कल में से मिल जाए, ठीक है, फ्रेंड्स के फ्रेंड हो सकते हैं और उनसे आपको प्यार हो सकता है, ठीक है। तो एक लव, न्यू लव आता हुआ मुझे दिख रहा है आप लोगों के लिए जो सिंगल हैं यहाँ पर। बाकी तो मुझे लगता है जो भी डिवाइन काउंटर पार्ट हैं एक दूसरे के, आपके पार्टनर अपने पेरेंट्स से मिलवा सकते हैं आपको, ठीक है। बाकी तो कुछ सेलिब्रेशन भी आता हुआ दिख रहा है, कुछ कोई इवेंट आप बिल्कुल अटेंड करने वाले हैं, ठीक है। ये चीज़ें मुझे यहाँ पर दिख रही है। थोड़ा बहुत मुझे लगता है आप चैरिटी भी कर सकते हैं आने वाले टाइम में, ठीक है। फैब मंथ में चैरिटी करते हुए भी मुझे आप दिख रहे हो। तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स हो रहे हैं आपके वर्क एरिया में भी, काफ़ी बदलाव आ रहे हैं, आपकी पर्सनैलिटी भी चेंज हो रही है, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा डे बाय डे अच्छा एक्सपीरियंस अपना गेन कर रहे हैं, तो काफ़ी चीज़ें अच्छी हो रही हैं आपकी लाइफ में और बैलेंस सबसे अच्छी बात है कि बन जाएगा इस मंथ में, ठीक है। तो काफ़ी रिलैक्स्ड हो आप, अच्छे से अपना मैनिफेस्ट भी कर रहे हो। फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है, जब जब कभी कभी अगर झगड़ा वगड़ा हुआ तो आपको थोड़ा सा हो सकता है कि आप एनजाइटी फील करो या स्ट्रेस, लेकिन वो बहुत मेजर लेवल पर तो नहीं होगा। थोड़ा अकेलापन लगेगा कभी कभी, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि मुझे कुछ मेजर चेंज होते हुए दिख रहा है इस मंथ में। और गाइज दूसरा ये है कि आपकी लाइफ में बैलेंस आएगा तो चीज़ें आप अपने टाइम पे कर लेंगे, ठीक है। तो कोई हेडेक भी नहीं है आपको अपने काम को लेकर, स्पेशली लव लाइफ को लेकर थोड़ा हो सकता है, लेकिन काम को लेकर नहीं होगा। और जो ऐसी चीज़ें हैं जो आपको कंफ्यूज करती है वो भी आपके लिए सॉल्व हो जाएंगी, क्योंकि आपके पास ओवरऑल बैलेंस आने वाला है। और किंग ये एम्परर और एम्प्रेस बता रहे हैं कि आपकी पर्सनैलिटी में भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ जाएंगे।
और देखते हैं इस मंथ में और क्या है आपके लिए। Wait second, door to spirit, the temple path. आपकी कोई बड़ी विश भी पूरी हो सकती है, क्योंकि आप जो मैनिफेस्ट कर रहे हो या जो भी एफर्मेशन बोल रहे हो, डिवाइन तक आपकी आवाज़ पहुँच रही है, डिवाइन सुन रहे हैं आपको, जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है, बहुत टाइम से मैनिफेस्ट कर रहे हो और डिवाइन ने आपके लिए दरवाज़ा खोल भी दिया है। तो मुझे लगता है कि यस, आपकी लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं, ह्यूज चेंजेस आप देखेंगे। आपका हार्ट चक्रा भी बैलेंस हो रहा है। Yes, door to personal healing and happiness and storm. और यहाँ से है yin and yang and victory and action strategy. वाह, कितने प्या, प्यारे कार्ड्स आए हैं। अच्छा, जो भी कोई टावर का टा, टावर मोमेंट आपकी लाइफ में अगर आया हुआ है और आपके मैनिफेस्टेशन के आगे आ जाता है, तो मुझे लगता है कि अब इस टावर मोमेंट पर आप विक्ट्री हासिल कर लेंगे आने वाले मंथ में, यानी कि टावर मोमेंट ख़त्म हो जाएगा। यूनिवर्स और भी आपके लिए प्लानिंग कर रहे हैं, स्ट्रेटजीज बना रहे हैं, ठीक है। और यिंग एंड यांग कार्ड बता रहा है कि आपकी लव लाइफ में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आने वाले हैं, क्योंकि आपका हार्ट चक्रा बैलेंस हो रहा है, आपके पार्टनर का भी हो सकता है हार्ट चक्रा बैलेंस हो जाएगा। और ये आपको आपकी इंट्यूशन बता ही रही है ये सारी बातें, क्योंकि आप ऐसा फील कर पा रहे हो कि आगे आने वाला टाइम बहुत ही बेस्ट होने वाला है। यही सोच के गाइज आगे बढ़ो कि आने वाला टाइम बेस्ट होने वाला है, क्योंकि जब आप ऐसा सोचोगे तो ऐसा रियलिटी में भी होने लगेगा। अगर आपकी इंट्यूशन थोड़ा भी आपको ये बता रही है कि बिल्कुल बहुत कुछ पॉजिटिव होने वाला है, तो आप उस पर हंड्रेड से भी ज़्यादा बिलीव, हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा बिलीव करना शुरू कर दो और उसी तरह के एफर्मेशन बोलने शुरू कर दो, ठीक है। तो यस, मुझे लगता है कि यूनिवर्स भी आपके लिए प्लानिंग, कुछ ना कुछ तो अच्छी प्लानिंग की हुई है यूनिवर्स ने आने वाले मंथ के लिए, और वो आपकी सारी बातें सुन रहे हैं, उन्होंने आपकी सारी प्रार्थनाएँ सुनी हैं, आपका इंतज़ार देखा है। तो मुझे लगता है जल्दी ही वो भी आपके लिए ये टावर मूवमेंट ख़त्म कराने में मदद करेंगे। आप एक्शन लेते रहो, आपका जो भी रिवॉर्ड है वो आप तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा, ठीक है। एक्शन आप लेते रहें, रुकना नहीं है आपको, ये चीज़ आपको करनी है। और देखते हैं यहाँ से क्या आता है आप लोगों के लिए। रिट्रीट, सेपरेशन, एक छोटा सा सेपरेशन भी फेस करना पड़ सकता है आपको फैब मंथ में, ठीक है। और ये इस वजह से भी हो सकता है क्योंकि फैमिली इश्यूज या तो आपके पर्सन की तरफ से हैं या आपकी तरफ से हैं, पर फैमिली इश्यूज हो सकते हैं। लेकिन गाइज ये कुछ के साथ ही होगा, हर किसी के साथ नहीं होगा। मुझे लगता है जो यहाँ पर, अ, अ, एक दूसरे के जो डिवाइन काउंटर पार्ट हैं, जो स्पिरिचुअल कनेक्शन में हैं, उनके साथ ये चीज़ नहीं होगी। उनके साथ अगर सेपरेशन आया भी तो बहुत ही छोटा सा होगा। बाकी लोगों के साथ अगर सेपरेशन आ रहा है आने वाले मंथ में तो गाइज वो फैमिली इश्यूज़ की वजह से हो रहे हैं। हो सकता है आपके पर्सन की फैमिली में कुछ, अ, प्रॉब्लम्स हैं या वो ऐसा, ऐसी सिचुएशन फेस कर रहे हैं जहाँ पे वो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, स्ट्रेस मिल जाता है उनको, या ये चीज़ आपके साथ हो रही होगी, that is why, अ, आपको छोटा सा सेपरेशन आ रहा है आपके पास। तो उसमें कोई डरने वाली बात नहीं है क्योंकि मंथ बहुत बड़ा है और इसमें चीज़ें अगर दो तीन दिन का सेपरेशन आता भी है तो ऐसा भी टाइम आएगा जब आपके, अ, आपके प-, पर्सन आपके पास आएंगे, आपको कॉल करेंगे, अपने पेरेंट्स से मिलवाएंगे, क्योंकि ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि टावर मूवमेंट ख़त्म हो जाएगा जो कि आपको बहुत डिस्टर्ब करता है, और यूनिवर्स कुछ ना कुछ प्लान कर रहे हैं वो भी आपको आने वाले मंथ में दिखाई देगा कि यूनिवर्स की प्लानिंग क्या है आपके लिए। तो काफ़ी चीज़ें आपकी लाइफ में जो डिस्टर्ब कर रही है आपको, वो चीज़ें ख़त्म हो जाएगी। Service, forgiveness, mysticism. Yes guys, मुझे लगता है कोई पर्पस है बहुत बड़ा आपका जिस पर आप काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क कर रहे हो, काम कर रहे हो, और, अम, लेकिन यहाँ पर यह है कि आपका इंतज़ार ख़त्म हो सकता है क्योंकि विक्ट्री हो सकता है इस एरिया में भी आपको मिल जाए, ठीक है। जो भी इंतज़ार है या जिस भी तरीके से आपने हार्डवर्क किया है तो उसका रिवॉर्ड आप तक आएगा। ये जल्दी आने के लिए आपको क्या करना है, जो भी आप जिन, जिनसे भी आपकी नाराज़गी है या जो भी आपको डिस्टर्ब करते हैं, परेशान करते हैं, फैमिली फ्रेंड में से कोई भी है, आप उन सबको माफ़ करके चलें, ठीक है। बर्डन आप अपने ऊपर से बिल्कुल हटा दें, किसी के लिए भी मन में कोई हेट वगैरह मत रखो, ठीक है। सबको माफ़ करके आप आगे बढ़ जाओ, आपकी जर्नी आगे बहुत बड़ी है, बहुत कुछ देखना है आपको, ठीक है। अभी विक्ट्री आ रही है, टेंशन ख़त्म हो रही है, तो साथ ही साथ उन लोगों को भी माफ़ कर दो जिन्होंने आपको कभी ना कभी दिल दुखाया है, ठीक है। इस तरीके से आपकी हीलिंग बहुत अच्छे से होगी और आप पॉजिटिव वाइब्स भी गेट करेंगे। इतना आप कीजिए गाइस, फिर देखना, अ, फरवरी मंथ बहुत ही, अ, ब्यूटीफुल हो जाएगा आपके लिए।
ठीक है, choose to forgive in order to heal. देखो यही वाला कार्ड आ गया ना जो मैं बात कर रही थी अभी। Choose to forgive in order to heal, see the light in all, remember that love has no boundaries. बिल्कुल गाइज, आपको दूसरों को माफ़ करना पड़ सकता है खुद को हील करने के लिए, तो खुद की हीलिंग इंपॉर्टेंट है। आप ऐसे ही करना। You already know the answer you seek. आपको आंसर्स भी पता है, आ, आपने आपके जो क्वेश्चंस हैं उसके answers you you know very well. तो ट्रस्ट करो जो भी आपको मालूम है उन बातों पर और उनको फॉलो करना शुरू कर दो, ठीक है। आपका कनेक्शन डिवाइन के साथ काफ़ी डीप बन चुका है और अपनी इनर वॉइस पे ट्रस्ट करना शुरू कर दीजिए आप। जो आपकी इंट्यूशन कह रही है वही होने वाला है आगे, तो लोगों को माफ़ करके चलें, ओके। और जितना हो सके आपकी लाइफ में विक्ट्री आ रही है, इसके लिए एफर्मेशंस बोलते रहें और यूनिवर्स की स्ट्रेटजी पर भी भरोसा रखें। आपके कनेक्शन में काफ़ी चेंजेस आते हुए मुझे दिख रहे हैं और आपकी लाइफ में भी, ठीक है। तो काफ़ी स्ट्रेस एंजाइटी अगर आपके पास है तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। एक छोटा सा सेपरेशन आएगा, उसको लेकर ज़्यादा टेंशन लेना मत, क्योंकि ये बहुत ही मामूली सी बात है, बहुत बड़ी बात नहीं है। बाकी अपने पर्पस पे काम करते रहिए। मेजर इश्यूज जो चल रहे हैं आपकी लाइफ में वो ख़त्म होने वाले हैं आने वाले मंथ में, okay. So guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।